पाठ चौदह, बेड़ी। पाठ प्रस्थान। कहा जाता है, स्वतंत्रता सबको प्यारी है। पशु पक्षी से लेकर मनुष्य तक आजाद रहना चाहते हैं। कभी-कभी प्रेम का बंधन भी खलने लगता है। प्रस्तुत कहानी में लेखक ने एक अंधे पिता की मजबूरी एवं एक निर्दोष बालक की बाल सुलभ अटखेलियों का बड़ा सजीव वर्णन किया है। भौतिक बंधनों को तोड़ते बालक का हृदय स्पर्शी चित्रण किया गया है।
बाबूजी, एक पैसा। मैं सुनकर चौंक पड़ा। कितनी कारुणिक आवाज थी। देखा तो एक नौ दस साल बरस का लड़का अंधे की लाठी पकड़ खड़ा था। मैंने कहा, सूरदास, ये तुमको कहाँ से मिल गया? अंधे को अंधा न कहकर सूरदास के नाम से पुकारने की चाल मुझे भली लगी। इस संबोधन में उस दीन के अभाव की ओर सहानुभूति और सम्मान की भावना थी, व्यंग्य न था। उसने कहा, बाबूजी, मेरा लड़का है, मुझ अंधे की लकड़ी है, इसके रहने से पेट भर खाने को मांग सकता हूं और दबने कुचलने से भी बच जाता हूं। मैंने उसे एक अन्नी दी। बालक ने उत्साह से कहा, आहा, एक अन्नी। बुढ़े ने कहा, दाता जुग जुग जियो। मैं आगे बढ़ा और सोचता जाता था, इतने कष्ट से जो जीवन बिता रहा है उसके विचार में भी जीवन ही सबसे अमूल्य वस्तु है। हे भगवान, दीनानाथ करी क्यों देरी। दशाश्वमेध घाट की ओर जाते हुए मेरे कानों में एक प्रौढ़ स्वर सुनाई पड़ा। उसमें सच्ची विनय थी, वही जो तुलसीदास की विनय पत्रिका और ओतप्रोत है। मोटर की दंभ भरी भीषण भौं भौं में विलीन होकर भी वायुमंडल में तिरने लगी। मैं अवाक होकर देखने लगा। वही बुढ़ा, किंतु आज अकेला था। मैंने उसे कुछ देते हुए पूछा, क्यों जी, आज वो तुम्हारा लड़का कहाँ है? बाबूजी, भीख में से कुछ पैसे चुरा कर रखता था, वही लेकर भाग गया, न जाने कहाँ गया। उन फूटी आंखों से पानी बहने लगा। मैंने पूछा, उसका पता नहीं लगा, कितने दिन हुए? लोग कहते हैं कि वो कलकत्ता भाग गया। उस नटखट लड़के पर क्रोध से भरा हुआ मैं घाट की ओर बढ़ा। वहां एक व्यास जी श्रवण चरित्र की कथा कह रहे थे। मैं सुनते सुनते उस बालक पर अधिक उत्तेजित हो गया। देखा तो पानी की कल का धुआं पूर्व के आकाश में अजगर की तरह फैल रहा था। कई महीने बीतने पर चौक में वही बुढ़ा दिखाई पड़ा। उसकी लाठी पकड़े वही लड़का अकड़ा हुआ खड़ा था। मैंने क्रोध से पूछा, क्यों बे, तू अंधे पिता को छोड़कर कहाँ भागा था? वो मुस्कुराते हुए बोला, बाबूजी, नौकरी खोजने गया था। मेरा क्रोध उसकी कर्तव्य बुद्धि से शांत हुआ। मैंने उसे कुछ देते हुए कहा, लड़के, तेरी यही नौकरी है, तू अपने बाप को छोड़कर न भागा कर।
बुढ़ा बोल उठा, बाबूजी, अब ये नहीं भाग सकेगा, इसके पैरों में बेड़ी डाल दी गई है। मैंने घृणा और आश्चर्य से देखा, सचमुच उसके पैरों में बेड़ी थी। बालक बहुत धीरे धीरे चल सकता था। मैंने मन ही मन कहा, हे भगवान, भीख मंगवाने के लिए बाप अपने बेटे के पैरों में बेड़ी भी डाल सकता है। और वो नटखट फिर भी मुस्कुराता था। संसार तेरी जय हो। मैं आगे बढ़ गया। मैं एक सज्जन की प्रतीक्षा में खड़ा था। आज नाव पर घूमने का उनसे निश्चय हो चुका था। गाड़ी मोटर तांगे टकराते टकराते भागे जा रहे थे। सब जैसे व्याकुल, मैं दार्शनिक की तरह उनकी चंचलता की आलोचना कर रहा था। सिरस के वृक्ष की आड़ में फिर वही कंठ स्वर सुनाई पड़ा। बुढ़े ने कहा, बेटा, तीन दिन और न ले पैसा। मैंने रामदास से कहा है, सात आने में तेरा कुर्ता बन जाएगा। अब ठंड पड़ने लगी है। उसने ठुनकते हुए कहा, नहीं, आज मुझे पैसे दो, मैं कचालू खाऊँगा। वो देखो उस पटरी पर बिक रहा है। बालक के मुँह और आँख में पानी भर आया था। दुर्भाग्य से बुढ़ा उसे पैसे नहीं दे सकता था। वो न देने के लिए हट करता ही रहा, परंतु बालक की ही विजय हुई। वो पैसा लेकर सड़क की उस पटरी पर चला। उसके बेड़ी से जकड़े हुए पैर पैतरा काट कर चल रहे थे, जैसे युद्ध विजय के लिए। नवीन बाबू चालीस मील की स्पीड से मोटर अपने हाथ से दौड़ा रहे थे। दर्शकों की चित्कार से बालक गिर पड़ा, भीड़ दौड़ी, मोटर निकल गई और ये बुढ़ा विकल हो रोने लगा। अंधा किधर जाए? एक ने कहा, चोट अधिक नहीं। दूसरे ने कहा, हत्यारे ने बेड़ी पहना दी है, नहीं तो क्यों चोट खाता? बुढ़े ने कहा, काट दो बेड़ी बाबा, मुझे ना चाहिए। और मैंने हतबुद्धि होकर देखा कि बालक के प्राण पखेरु अपनी बेड़ी काट चुके थे।
मूल्य, दया, प्रेम, स्वतंत्रता की भावना, दान।